Hello students, welcome to success with MBS classes. जैसा कि आप सभी को पता है कि अपने देश के अंदर कोरोना महामारी चल रही है और अपने देश के अंदर क्या पूरे विश्व के अंदर, तो मोदी जी ने, अपने देश के प्रधानमंत्री जी ने एक मंत्र दिया इससे बचने के लिए, और वो था स्टे होम, घर पे रहो और सेफ रहो। तो आपसे विनती है कि अपने घरों में रहें और अपनी जो तैयारी है एग्ज़ाम की वो करते रहें। तो दोस्तों, हम जो कर रहे थे अपनी हरियाणा सामान्य जीके की सीरीज़, उसमें नया डिस्ट्रिक्ट लेके आया हूँ मैं आप सभी के लिए, कौन सा जिला? महेंद्रगढ़। तो आज हम महेंद्रगढ़ ज़िले के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन अपना कौन सा है दोस्तों, महेंद्रगढ़ जिला हरियाणा के किस भाग में स्थित है? तो किस भाग में स्थित है? दक्षिण पश्चिम भाग में। ठीक है स्टूडेंट्स, महेंद्रगढ़ जिला हरियाणा के दक्षिण पश्चिम भाग में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना 509 नंबर, महेंद्रगढ़ को जिला कब बनाया गया? तो कब बनाया गया? 1 नवंबर 1966 को, जब अपना हरियाणा बना था उसी टाइम महेंद्रगढ़ को जिला बना दिया गया था। 510 नंबर क्वेश्चन अपना, महेंद्रगढ़ जिले का मुख्यालय कहाँ है? तो स्टूडेंट्स, महेंद्रगढ़ जिले का जो मुख्यालय है वो नारनौल के अंदर है। ये एकमात्र ऐसा जिला है जिसका मुख्यालय कहीं और है और जिला कहीं और है, यानी महेंद्रगढ़ जिला है लेकिन उसका जो मुख्यालय है वो कहाँ है? नारनौल के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या है कि महेंद्रगढ़ जिले का क्षेत्रफल क्या है? तो कितना है स्टूडेंट्स? अठारह सौ निन्यानवे वर्ग किलोमीटर, एक हज़ार आठ सौ निन्यानवे वर्ग किलोमीटर महेंद्रगढ़ जिले का क्षेत्रफल है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, महेंद्रगढ़ हरियाणा के किस मंडल में है? तो महेंद्रगढ़ हरियाणा के गुरुग्राम मंडल के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना 513 नंबर क्या है, महेंद्रगढ़ में उपमंडल कौन कौन से हैं? तो महेंद्रगढ़ के अंदर उपमंडल है महेंद्रगढ़, नारनौल, कनीना। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आपसे एक रिक्वेस्ट थी स्टूडेंट्स कि जो भी आपके माइंड में क्वेश्चन बनते हैं या किसी भी टाइप का आपको कोई कंफ्यूजन है या आप कुछ ज़्यादा जानते हो किसी क्वेश्चन के बारे में, तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर रिप्लाई ज़रूर करें ताकि आपको जो पता है वो हमें भी पता चले और अन्य स्टूडेंट्स को भी इस बात का पता चले। ठीक है, आप और हम मिलकर ही अपनी जो तैयारी है उसको सबसे बेस्ट बना सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, महेंद्रगढ़ ज़िले में कौन कौन सी तहसील है? तो कौन कौन सी तहसील है स्टूडेंट्स? महेंद्रगढ़, नारनौल, नांगल चौधरी, कनीना और अटेली, ये अपनी महेंद्रगढ़ ज़िले के अंदर तहसील है। महेंद्रगढ़ में कौन कौन से खंड है, यानी कौन कौन से ब्लॉक है? महेंद्रगढ़ है, नारनौल, नांगल चौधरी, कनीना, सियमा, निजामपुर, सतनाली। सतनाली उप तहसील भी है दोस्तों, ठीक है स्टूडेंट्स, उप तहसील सतनाली महेंद्रगढ़ के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, महेंद्रगढ़ किस पुलिस रेंज के अंदर आता है? तो महेंद्रगढ़ रेवाड़ी पुलिस रेंज के अंदर आता है, साउथ रेंज। स्टूडेंट्स आपको पता चल गया होगा कि मंडल तो कौन सा था, गुरुग्राम, और पुलिस रेंज कौन सी है, रेवाड़ी, ठीक है। नेक्स्ट 517 नंबर क्वेश्चन अपना, क्या है महेंद्रगढ़ जिले का प्राचीन या उपनाम क्या क्या है? तो स्टूडेंट्स कन्नौज खनिजों का शहर और बावड़ियों का नगर किसको कहा जाता है? महेंद्रगढ़। यानी जो भी खनिज से रिलेटेड लगभग, मैं ये नहीं कहता हंड्रेड परसेंट, लेकिन लगभग नाइन्टी फाइव परसेंट खनिज कोई भी आ जाए वो आप महेंद्रगढ़ जिला अगर उसमें आंसर दे रखा है तो बेझिझक लगा देना, आपका आंसर बिल्कुल सही होगा, ठीक है। अब जो नोट लिखा है मैंने वो थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश करना आपको कि सत्रहवीं शताब्दी में मराठा राज्य, जो मराठा का राजा था तांत्या टोपे ने यहाँ एक किले का निर्माण करवाया था। सन 1861 में पटियाला रियासत के शासक महाराजा नरेंद्र सिंह ने अपने पुत्र महेंद्र सिंह के नाम पर इस किले का नाम रखा था और जो अब क्या है दोस्तों, महेंद्रगढ़ है। देखो सत्रहवीं शताब्दी के अंदर क्या हुआ था कि मराठा के राज्य राजा थे तांत्या टोपे, उन्होंने यहाँ एक किले का निर्माण करवा दिया था। और सन 1861 में पटियाला रियासत के एक शासक थे महाराजा नरेंद्र सिंह, ठीक है, उन्होंने क्या किया था नरेंद्र सिंह ने, नरेंद्र सिंह ने अपने पुत्र महेंद्र सिंह के नाम पर, यानी महेंद्र सिंह के नाम पर क्या किया था, इस किले का नाम महेंद्रगढ़ रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, नारनौल को किस नाम से जाना जाता है? तो सिंहों का डहर। नारनौल को सिंहों का, शेरों का डहर नाम से भी जाना जाता है नारनौल को। नेक्स्ट, बीरबल की नगरी किस शहर को या किस जगह को कहा जाता है? तो नारनौल को बीरबल की नगरी कहा जाता है। सिंहों का डहर भी नारनौल, बीरबल की नगरी भी नारनौल, ठीक है स्टूडेंट्स। महेंद्रगढ़ आपको मैंने बताया भी था, ठीक है, महेंद्रगढ़ का जो मुख्यालय वो कहाँ है? नारनौल के अंदर। लेकिन महेंद्रगढ़ के बारे में एक खास बात और है कि महेंद्रगढ़ एकमात्र ऐसा जिला है जो किसी भी राष्ट्रीय मार्ग राजमार्ग से नहीं जुड़ा हुआ। महेंद्रगढ़ अपने हरियाणा का महेंद्रगढ़ ऐसा जिला है जो किसी भी नेशनल हाईवे से जुड़ा हुआ नहीं है।
ठीक है, 520 नंबर क्वेश्चन अपना कौन सा है कि अरावली मैदान का हरियाणा में सबसे ऊंचा भाग कौन सा है तथा कहाँ पर स्थित है? अरावली मैदान का हरियाणा में सबसे ऊंचा भाग कौन सा है तथा कहाँ पर है? तो दोस्तों क्या है, कुलताजपुर छह सौ बावन मीटर ऊंचा है ये नारनौल के अंदर, और इसी को ही डोसी की पहाड़ी कहा जाता है। डोसी का तीर्थ यही है नारनौल के अंदर। ठीक है, कुलताजपुर नारनौल में। ठीक है, अरावली मैदान का हरियाणा में सबसे ऊंचा भाग कौन सा है? कुलताजपुर। कितनी ऊंचाई है? छह सौ बावन मीटर। कहाँ? नारनौल के अंदर, और इसी को क्या कहा जाता है? डोसी की पहाड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, माधोगढ़ का किला कहाँ पर है तथा इसका निर्माण किसने करवाया? तो माधोगढ़ का किला महेंद्रगढ़ से 15 किलोमीटर दूर सतनाली सड़क मार्ग पर है। महेंद्रगढ़ से 15 किलोमीटर दूर है, कौन से रोड पे? सतनाली मार्ग पे। ठीक है, और सवाई माधोपुर के शासक थे माधो सिंह, उन्होंने इसका निर्माण करवाया था। राजस्थान के सवाई माधोपुर के जो शासक थे माधो सिंह, उन्होंने माधोगढ़ के किले का निर्माण करवाया था महेंद्रगढ़ से 15 किलोमीटर दूर सतनाली रोड पर जो किला बना हुआ है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन, राय मुकुंद दास का छत्ता कहाँ है? कहाँ है स्टूडेंट्स? नारनौल के अंदर। शाहजहां के शासनकाल में नारनौल के दीवान मुकुंद दास ने इसका निर्माण करवाया था। यानी जो राय मुकुंद दास का छत्ता है वो किसके शासनकाल में बना हुआ है? शाहजहां के शासनकाल के अंदर। नारनौल के दीवान थे मुकुंद दास, उन्होंने इसका निर्माण करवाया था। और इसी स्मारक को बीरबल का छत्ता भी कहते हैं। इसी स्थान को क्या कहा जाता है? बीरबल का छत्ता। स्टूडेंट्स, बीरबल की नगरी कौन से स्थान को कहा जाता है, ये भी आप कमेंट बॉक्स के अंदर रिप्लाई करें और ज़रूर बताएं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, इब्राहिम खान का मकबरा कहाँ पर स्थित है? कहाँ है? नारनौल के अंदर। शेर शाह सूरी ने अपने दादा इब्राहिम खान की याद में ये मकबरा बनवाया था। कहाँ बनवाया था? नारनौल के अंदर। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना स्टूडेंट्स क्या है, 524 नंबर क्वेश्चन, बावड़ियों वाला शहर या नगर किसे कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है? नारनौल को कहा जाता है। और नारनौल मुख्यालय है किस जिले का? महेंद्रगढ़ का मुख्यालय अलग है। ठीक है, नोट किया दोस्तों इसमें कि शाह विलायत का मकबरा, शाह कुली खां का मकबरा, मिर्जा अली खां की बावड़ी आदि नारनौल के अंदर ही है। ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये नारनौल के अंदर है, इसलिए मैंने आपको ये बताई है कि नारनौल के अंदर कौन कौन सी है। ठीक है, शाह विलायत खां का मकबरा, शाह कुली खां का मकबरा, मिर्जा अली खां की बावड़ी आदि कहाँ है? नारनौल के अंदर ही है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपना क्वेश्चन आता है स्टूडेंट्स 525 नंबर, हजमा पीर की दरगाह किस गांव में है? तो दरसू गांव है नारनौल के अंदर, वहां पर हजमा पीर की दरगाह है और इस दरगाह के अंदर महिलाओं का आना मना है। आपसे क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि नारनौल के अंदर ऐसी कौन सी दरगाह है जहां पर महिलाओं का आना मना है? तो हजमा पीर की दरगाह है। और नारनौल के अंदर किस जगह है, वो कौन से गांव में है? धरसू गांव के अंदर हजमा पीर की दरगाह है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना स्टूडेंट्स 526 नंबर, किस मंदिर का निर्माण इक्ष्वाकु वंश के राजा दिलीप सिंह ने करवाया था? तो पीर मंदिर या शिव मंदिर। स्टूडेंट्स देखो यहाँ पे पीर मंदिर आप मुस्लिम समुदाय से मान सकते हैं और शिव मंदिर हिंदू समुदाय से, लेकिन दोनों एक ही चीज है, पीर मंदिर या शिव मंदिर। किसने निर्माण करवाया? इक्ष्वाकु वंश के राजा दिलीप सिंह ने करवाया था। बागोत गांव है, इस मंदिर को बागेश के नाम से भी जाना जाता है। बागेश के नाम से, बागेश का मंदिर कहाँ है आपसे पूछा जाए तो बागोत गांव में। कहाँ है ये, कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर है? महेंद्रगढ़ के अंदर, ठीक है। पीर मंदिर या शिव मंदिर भी इसी को कहा जाता है। नेक्स्ट स्टूडेंट्स अपना क्वेश्चन है, नारनौल का साइन बोर्ड किसे कहा जाता है? तो चोर गुंबद नारनौल का साइन बोर्ड कहा जाता है। कहा जाता है दोस्तों कि यहाँ पर चोरी करने के बाद चोर छिप जाते थे, इस तरीके के बड़े बड़े गुंबद बने हुए थे, इसलिए इन गुंबद को चोर गुंबद कहा जाता है नारनौल के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना स्टूडेंट्स, हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय कहाँ है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हरियाणा का एकमात्र केंद्रीय विश्वविद्यालय सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। कौन सी? हरियाणा का पहला व एकमात्र केंद्रीय विश्वविद्यालय कहाँ है? जाटपाली महेंद्रगढ़ के अंदर। जाटपाली महेंद्रगढ़ में हरियाणा का एकमात्र केंद्रीय विश्वविद्यालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना दोस्तों, क्या महेंद्रगढ़ के किस भाग में स्लेट पत्थर की अधिकता है? तो किस भाग में? अटेली क्षेत्र के कुंड में, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इस तरीके से अपना महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट आज कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। और मैं उम्मीद करता हूं कि जो भी बातें मैंने आपको बताई है वो हंड्रेड परसेंट आपकी समझ में आई है। अगर फिर भी आपको किसी भी टाइप की दिक्कत लगती है तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर रिप्लाई करें, और आप अपनी तरफ से कोई सुझाव भी देना चाहते हैं तो सुझाव भी दें। लेकिन मैं अंत में आपसे इतना ज़रूर कहूँगा कि अपने घर में रहें और कोरोना महामारी को ख़त्म करें। मिलते हैं दोस्तों कल नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।